चले बेटा तो आ, पढ़ना क्या है आज हम लोगों को? आज हम लोगों को पढ़ना है image formation by convex mirror. एक बार दो सेकंड लगेगा, हम लोग पुरानी चीज़ों को पढ़ लेंगे बेटा। जैसे आ, हम लोगों ने पढ़ा लाइट है ना, तो लाइट में आपने एक चीज़ देखी, लाइट के पास दोनों क्वालिटीज़ होती हैं। एक कौन सा नेचर होता है इसका, पार्टिकल नेचर होता है, और एक कौन सा नेचर होता है इसका, वेव नेचर होता है। दोनों नेचर होता है लाइट का, है ना। इसके ऊपर बहुत बड़ा बवाल चला, उसके बाद निकल करके है पार्टिकल एंड वेव दोनों नेचर में चलता है। उसके बाद हम लोगों ने देखा लाइट क्या है, this is the form of energy. Light है एक एनर्जी का फॉर्म जो क्या करता है, हमें चीज़ों को देखने में हेल्प करता है, है ना, जिसके ज़रिए हम लोग चीज़ों को मतलब विजिबिलिटी होती है अच्छी से, जिससे हम देख सकते हैं। बस लाइट एक काम करता है। अच्छा, सेकेंड चीज़ हमने देखा कि लाइट की दो क्वालिटीज़ और होती है, एक रिफ्लेक्शन और एक आपका रिफ्रैक्शन। एक होता है आपका रिफ्लेक्शन और एक क्या होता है आपका रिफ्रैक्शन। उसी के अंदर हम लोग रिफ्लेक्शन टॉपिक जो है पढ़ रहे हैं, कॉन्केव मिरर पढ़ लिया है, कॉन्वेक्स मिरर का हम लोगों को रिफ्लेक्शन पढ़ना है, ठीक है। आ जाओ, देखो आ, हाँ, जैसे हम लोगों ने ये देखा था जब इसके पीछे से स्टडिंग होगी तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, कॉन्वेक्स मिरर कहेंगे। कौन सा मिरर कहेंगे, कॉन्वेक्स मिरर कह देंगे, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर। अच्छा, मैंने आपको चीजें बता रखी थी कि भैया देखो कॉन्केव में तो हम लोगों ने देखा, कॉन्केव में हम लोगों ने देखा कि जो ऑब्जेक्ट है एक बार इनफाइनाइट पे रखा गया, एक बार सेंटर से थोड़ा दूर रखा गया, एक बार सेंटर पे रखा गया, फिर सेंटर और फोकस के बीच में रखा गया, फिर फोकस पे रखा गया, फिर फोकस और पोल के बीच में रखा गया, है ना, इतने जगह रख के देख लिया। लेकिन इसका मामला थोड़ा सा उल्टा है। इसमें देखो आपको सिर्फ और सिर्फ दो चीजें मिलेंगी, दो चीजें, दो इमेज मिलेगा इसका सिर्फ। क्यों मिलेगा? क्योंकि आप इसमें ऑब्जेक्ट कहीं भी रख दो, कहीं भी रख दो, सिर्फ दो ही जगह इसकी पोजीशन हो सकती है, तीसरा पोजीशन पॉसिबल नहीं है। एनसीईआरटी में भी दो दे रखा है, है ना, बाकी एस चांद में दे रखा है और बालाजी में भी दो दे रखा है। देखो ध्यान देना, एक तो है अगर आप इनफाइनाइट पे रखे हो, देखो पहला लिखा हुआ है when object is placed at infinite बेटा, यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखा है, पहले तो हम इसकी पूंछ को लंबी करते हैं, है ना। कोई बताएगा पूंछ का काम क्या होता था हमारे जीवन में? एफ एंड सी, एक्चुअली में ये समझ लो इमेजिनरी है बेटा, ठीक है। अब देखो अगर आपने कोई चीज इनफाइनाइट पे रखी है तो एक चीज है, जैसे इनफाइनाइट पे है ऐसे पैरेलल जाएगी, इनफाइनाइट पे तो कैसे जाएगी, ऐसे पैरेलल जाएगी बेटा। और आपको पता है जो आपकी पैरेलल रे है ये आपके फोकस पर पहुंचने की कोशिश करेगी, ऐसा आपको महसूस होगा सत्रह अठारह सालों में कि फोकस पे पहुंच रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये पहुंचेगा नहीं, ये डाइवर्ट हो जाएगा।
ये पहुंचेगा नहीं, क्या हो जाएगा, डाइवर्ट हो जाएगा, है ना। सेकंड बेटा आपको पता है अगर कोई रे सेंटर पे आती है तो सेंटर से होकर के क्या हो जाती है, रफू चक्कर हो जाती है। यानी अगर कोई रे है वो सेंटर पे आने की कोशिश कर रही है, अगर, अगर कोई रे है ये सेंटर पे आने की कोशिश कर रही है तो ये सेंटर से होकर ही चली जाती है, यानी सेंटर पे आएगी और सेंटर से वापस होकर चली जाएगी। अब मुझे कोई देख करके ये बताओ कि ये दोनों कहाँ मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे ये? इनफाइनाइट। जो कहीं नहीं मिलेंगे वो कहाँ मिलेंगे आपसे? इनफाइनाइट। जैसे मान लो आपके फ्रेंड साथ में निकले स्कूल से, अच्छा चलो फिर मिलते हैं इनफाइनाइट पे, स्कूल के लास्ट डे में पेपर पर हो जाए फिर इनफाइनाइट पे मिलेंगे, मतलब अब आपसे कभी मुलाकात नहीं होगी। इनफाइनाइट का मतलब कहीं भी नहीं मिलेंगे, दूर। आई बात समझ में? तो एक तो ये चीज़ है, यानी अगर आपका कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है कहाँ पर, इनफाइनाइट पे रखा हुआ है, तो ऐसा कहा जाता है कि भैया ये जो है आपके ये वर्चुअल फोकस। अब देखो इमेज जो बन रही है इसकी वो कैसी फॉर्म हो रही है, वो वर्चुअल फोकस पे फॉर्म हो रही है। मतलब ये अगर हम लोग इसको ऐसे काटना चाहें, ये थोड़ा सा तिरछा बनाएँ, इसको थोड़ा सीधा बना दें, अगर हम सपोज इट यहाँ पे सी अगर ले आए, है ना, ये सी, तो इसका जो इमेज फॉर्मेशन होगा ये वर्चुअल फोकस पे होगा, ठीक है। इसे हम लोग बोलेंगे बेटा कि कॉन्वेक्स मिरर में, आप लोग स्केल से बनाओगे सही बन जाएगा। कॉन्वेक्स मिरर में अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है कहाँ पर, इनफाइनाइट पे रखा है, तो जो इसका इमेज बनेगा वो वर्चुअल फोकस से बनेगा। कहाँ पर बनेगा? वर्चुअल, रियल नहीं है, रियल ये नहीं है, ये क्या है? वर्चुअल। रियल होता मतलब आपके इधर होता। एक ये इसमें रूल है, मतलब यही एक इसमें ये रूल है, एक सेकंड रूल है बस। कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ दो इमेज फॉर्मेशन है, तीसरा कोई नहीं है। कॉन्केव मिरर में 20 नौटंकी है, बट कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ दो है। एक ये था, एक और हम आपको बना के बता दे रहे हैं, है ना, एक ये है और एक और है भाई साहब। देखो बेटा इसको जब आप लोग ना पटरी और उससे मतलब बढ़िया से बनाओगे तो एग्जैक्टली इमेज आएगी। एग्जैक्टली मैं बना के दिखाऊँगा आपको, प्रैक्टिकल स्वरूप में आपको इसको बना के दिखाऊँगा तो आप समझ पाओगे। हाँ
ये जो इमेज बनेगी इसकी साइज होगी
साइज बेटा लार्ज होगी।
पर बनने का पॉइंट साइज होगी।
क्या लिखा है इसमें? लिखा है when the object is present at infinite the ray after reflecting diverge in the, uh, different direction and do not meet together. बिल्कुल मीट नहीं करेंगे। As a result no real image is form, however the projected ray meet at virtual focus of the mirror and, uh, from the point sized very small virtual image. अच्छा देखो ये कह रहा है, समझना, ये इसलिए कह रहा है बेटा कि जो वर्चुअल में बन रहा है, अंतर देखना बेटा, ये वर्चुअल पे बनने की गड़बड़ हो गई। जैसे ये मान लो एक आ रही है, ये आपके फोकस से होके जा रहा है बेटा। सेकंड जो आ रहा है वो आपके सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर जाएगा। ये जो बना रहा है ये दोनों जहां काट रहे हैं, तो ये पता है ये कह रहा है कि यही इमेज है, ये इमेज है, ये इमेज नहीं, ये क्या है, सिर्फ ये पॉइंट इमेज है। तो इसकी जो इमेज बनेगी वो कैसे बनेगी, आपकी पॉइंट साइज की बनेगी। जबकि अगर देखा जाए तो इसका इमेज इनफाइनाइट पे बनेगा भाई, इनफाइ-, इनफाइनाइट मतलब कहीं नहीं बनेगा। लेकिन अब वो है कि भाई बनाना है तो ये क्या बना दिया, पॉइंट साइज का। इसके पहले भी याद करो जो हम लोगों ने कॉन्वेक्स, अ, कॉन्केव मिरर पढ़ा था, उसमें भी एक पॉइंट था। कैसा बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा इमेज, बनेगा इनफाइनाइट पे, इन्वर्टेड बनेगा और पॉइंट साइज बनेगा, क्योंकि इनफाइनाइट में माना जाता है कि भाई पॉइंट साइज है, ठीक है। लार्ज भी बता सकते हैं इसमें, हालांकि ये बोल रहे हैं कि दोनों जहां पर आपस में कट कर रहे हैं ये पॉइंट साइज है, ये, ये यही बनेगा इमेज और कहीं नहीं बनेगा, ठीक। तो इसलिए हम लोगों ने इसमें देख लिया कि पॉइंट साइज बनेगा। अच्छा, सेकंड इसमें दिखा रहा है कि अगर कोई चीज है वो रखी गई कहां पर है, आपके पोल के पास में रखी गई है, है ना, आपके पोल के पास में। जैसे फ्रेंड लोग जो आपका खोल देते हैं पोल, स्कूल की बातें घर पे आके बता देते हैं। क्या आपके नज़र में आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जो स्कूल की बातें घर पे आके बता देता हो? ठीक, सपोज that ये इमेज जो है, अ, कहाँ पे रखी गई, पोल पे रखी गई है, है ना, ये पोल है और यहाँ पे रख दे रहे हैं, सपोज that यहाँ पे रख दे रहे हैं। अब देखो हमेशा दो रे निकलती हैं, एक यहाँ पर एफ मान लो और यहाँ पर सी मान लो बेटा, है ना। आपको पता है कि अगर कोई रे पहली चीज तो पैरेलल आएगी, पहली चीज तो पैरेलल आएगी, वो कहां से जाने की कोशिश करेगी, आपके फोकस से। ये फोकस से होने की कोशिश करी, ये गई। अच्छा, सेकंड जो बेटा आएगा वो आपके सेंटर ऑफ कर्वेचर से आएगा और वहीं से जाने की कोशिश करेगा। भाई आएगा नहीं आएगा, इसका मतलब जो सेकंड, हालांकि ये इमेजनरी आता है यहाँ पे, ठीक, अब ये इसी डायरेक्शन में वापस चला जाएगा, ठीक है। देखो अब ये क्या कर रहा है, इसी डायरेक्शन में वापस चला जा रहा है। इसमें ना सबसे बड़ी और सबसे अहम बात ये होती है कि ये इसी डायरेक्शन में ऐसे वापस चला जाएगा। थोड़ी तिरछा बन गया, माफ करना, ठीक है, ये इस डायरेक्शन में वापस चला गया। अब देखो सेकंड जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में होगा, और ये बहुत ही मुश्किल काम है कि एक दूसरे के सेंटर को मिलाना। चलो कोशिश करते हैं, मिल जाए तो अच्छी बात है, है ना। यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये आया और सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये वापस गया, है ना, ठीक।
यहाँ से आया, यहाँ से वापस चला गया। अब जो इसका इमेज बन रहा है वो कहाँ पर बन रहा है? आपके पोल और फोकस के बीच में बन रहा है। देखो कहाँ बन रहा है इसका इमेज, यहाँ पे बन रहा है ना, दोनों को काट दे रहा है, ये यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे पोल और फोकस के बीच में बन रहा है। ये पोल है, ये फोकस है, दोनों के बीच में बन रहा है। और बेटा साइज में क्या है? छोटा है। साइज में क्या है? छोटा है और सीधा है। साइज में क्या है? छोटा और कैसा है? सीधा है। इसका मतलब आपके इसके सिर्फ दो इमेजेस बनती है, तीसरी कोई बनती नहीं। फिलहाल मैं तीसरा बना के दिखा देता हूं कि उसका जो प्लेस होगा वो यहीं पर होगा, इसके अलावा कहीं नहीं होगा, क्योंकि भाई बुक में दो लिखा है, मान लो कोई चीज़ और दूर रखी हो, फिर, फिर क्या करोगे? फिर तो बना के देखना है। तो मैं एक बार इसको बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। अगर यहीं बन रही तो बुक वाली चीज़ सही है, और अगर कहीं और बन रही तो बुक वालों ने गलत लिख कर रखा है, है ना। क्या लगता है आपको, बुक गलत है या सही है? कहीं भी रखोगे बेटा ना, प्लेस नहीं आएगा। फिलहाल ये समझ पाए ना कि एक रे ऐसे गई जो फोकस से होकर के जाती है, second ray centre of curvature से होकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से वापस चली जाती है। ये दो रूल मैंने सबसे पहले ही बताया था कि ये दो रूल पर ही हमारा पूरा का पूरा लाइट का रिफ्लेक्शन टिका हुआ है। ये दोनों रूल पे हमारे लाइट का रिफ्लेक्शन जो है वो टिका हुआ है, ठीक है। ओके, चलो एक बार हम लोग कोशिश करते हैं देख करके कि पता नहीं कहीं और भी बन जाए। रुक जाओ, आज हम लोग बुक को गलत करने की कोशिश करेंगे। आज हम लोग बुकवा को गलत करने की कोशिश करेंगे। हालांकि इतनी लंबी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अगर हम एफ मान लें और यहाँ पे हम लोग सी मान लें, डिस्टेंस अगर यार सेम होगी ना तो इमेज फॉर्मेशन भी सेम होगा, सही होगा, ठीक। ओके, यहाँ पे रखे थे ना, यहाँ पे रख दे रहे हैं, ठीक है। चलो, एक तो लाइन ऐसे जाएगी जो बेटा कहाँ से कोई जाने की कोशिश करेगी आपके फोकस से, लेकिन ये असल में वापस चली जाती, इसलिए इसको बोलते हैं डाइवर्जिंग मिरर। क्या बोलते हैं? डाइवर्जिंग। तो लाइट्स को ये क्या कर देता है? डाइवर्ट कर देता है, ठीक है। अच्छा, सेकंड बेटा कहाँ से होके जाती है और कहाँ से आती है? सेकंड आपके सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के वापस चली जाएगी और यहीं से आएगी, है ना। कोई लंबी सी छड़ी है, एक छड़ी ला के रख दें, आप लोगों को मारने के भी काम आ जाएगा, लाइन भी खींचने काम आ जाएगा। आप लोगों ने कुछ नहीं देखा ना, उतने मेरा दोबारा कौन करे, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर ये बन गया। अब अब देखो ये इसी से आया और इसी से वापस चला गया, माफ करना यार, ये ऐसे नहीं ऐसे जाएगा ये, है ना, इसी से आया और इसी से वापस चला गया। एक वाकई में अगर स्केल ले आए यहाँ पर तो आप लोगों को अच्छे से हम फॉर्मेशन समझा सकते हैं। अब देखो जो इसका इमेज बना वो पोल और फोकस के बीच में बना, पोल और फोकस के बीच में बना। हालाँकि मैंने ऑब्जेक्ट थोड़ा बड़ा बना दिया तो ये थोड़ा सा इधर खिसक गया। अगर ऑब्जेक्ट सेम साइज का होता तो सेम पोजीशन पे यहाँ बिल्कुल बीचों बीच में बनता। कॉन्वेक्स मिरर में एक ये मतलब थ्रेड समझ लो या एक हैक समझ लो, सिर्फ दो इमेजेस फॉर्मेशन हमको समझनी होती है। एक इनफाइनाइट पे रखा हुआ होता है, उसका जो इमेज बनेगा इनफाइनाइट पे बनेगा, और एक कहाँ रखा होता है, पोल के नज़दीक रखा होता है, left side of the mirror, और उसका इमेज बनेगा right side of the mirror between the pole and focus, pole और फोकस के बीच में बनता है। और तुम कहीं भी इमेज रख दो, कहीं भी कोई ऑब्जेक्ट रख दो, चाहे मेरे घर पे रखा हो, उसका जो इमेज फॉर्मेशन होगा कहाँ पर होगा, पोल एंड फोकस के बीचों बीच में होगा। आई बात समझ में? अगर मेरी बात पे एक बार फिर से ना भरोसा होगा तो घर पे जाना, बढ़िया से स्केल स्केल लेना और इसको ड्रॉ करके देख लेना। कहीं भी रख दोगे बेटा इमेज फॉर्मेशन यही होगा, इसके अलावा कहीं नहीं हो सकता है। हुआ मेरी बात पे भरोसा कि अभी नहीं हुआ? हुआ ना कि कहाँ बनेगा, बुक में दो लिखा है, इसका मतलब दोनों सही लिखा है, है ना, गलत नहीं है। ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक? आगे चलूं मैं? किसी को भी अब प्रॉब्लम हो यहाँ तक तो मुझे एक बार पूछ मारो, कहते पूछ है ही नहीं तो मारे क्या।
सर अगर बियॉन्ड सी हो तो
बियॉन्ड सी मतलब इनफाइनाइट,
तो यहाँ लिखा हुआ है कि इनफाइनाइट पे तो फोकस पे नहीं, और अगर इनफाइनाइट और पोल के बीच में तो वो पोल और फोकस के बीच में होगा।
हाँ हाँ, पोल और फोकस के इससे पहले वाला जो इमेज बना था ये भी तो है, कहाँ रखा हुआ है?
तो मैं ये पूछ रही कि अगर बियॉन्ड सी पे हो तो कहाँ होगा?
तो सी बेटा बियॉन्ड सी ही तो है ये, आप कहीं भी रख लोगे, सी पे रख लोगे, एफ पे रख लोगे, बियॉन्ड सी रख लोगे, far away from the sea रख लोगे, कहीं भी रख लोगे, इसमें इमेज का फॉर्मेशन इन दोनों के बीच में ही होगा और कहीं हो ही नहीं सकता इसमें। वही तो मैंने कहा दो चीजें हैं, एक तो फोकस से बना रहा है, है ना, वो इनफाइनाइट पे रखी हुई चीजें थी, और आप उसके बाद कहीं भी रख लो, इनफाइनाइट के अलावा पोल के बीच में कहीं भी रख लो, जो इमेज का मेनली फॉर्मेशन होगा वो आपके पोल और फोकस के बिल्कुल बीच बीच में और कहीं नहीं होगा, दोनों के बिल्कुल बीचों बीच में होगा। आया समझ में? और अगर ऐसा महसूस हो रहा होगा कि शायद नहीं, तो एक काम करना, स्केल ले लेना, इसको मेजर कर लेना दोनों साइड से और नाप लेना, बना के एक बार देख लेना, क्योंकि मेरे पास स्केल नहीं है, नहीं तो अभी तुरंत यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा देते। कहो तो ड्रॉ करूँ, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? वही बनेगा बिल्कुल पोल एंड फोकस के बीच में और कहीं नहीं बनेगा इससे। ठीक, कोई दिक्कत यहाँ तक? ओके, इतना तो आप लोग समझ गए मुझे लग रहा है। हाँ, अब इसके आपकी बुक में जो दे रखा है इसको आपको याद करना है। याद मतलब क्या कि जैसे सेंटर ऑफ कर्वेचर पर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो उसका इमेज कहाँ बनेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगा, ठीक। कोई अगर object centre of curvature and F के बीच में रखा है तो उसका इमेज कहाँ बनेगा, far away from the centre बनेगा कि पोल पे बनेगा, कहाँ बनेगा, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और कैसा बनेगा, nature of the image, virtual होगा, रियल होगा, इरेक्टेड होगा, क्या होगा, ये चीज़ भी आपको सीखनी है। और ये आप पढ़ करके, जैसे मैंने सारा फॉर्मेशन बताया, इस सारे फॉर्मेशन को एक बार घर पे करके आराम से एक चुपचाप से एक काम करना, आर्ट की कॉपी ले लेना, सबके यहाँ आर्ट चलती होगी, आर्ट की कॉपी ले लेना, उसके पेजेस थोड़े बड़े बड़े होते हैं, एक पेज में दो इमेज बनाना, सिर्फ एक पेज में दो इमेज बनाना। कॉन्वेक्स मिरर तो ठीक है हो जाएगा, कॉन्केव में आपको दो तीन पेज की जरूरत लगेगी, है ना, दो तीन पेज में बना लेना। और जहां पर आप सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो, मोबाइल स्क्रीन या मतलब स्कूल छोड़ करके, और जहाँ पढ़ते उड़ते हो वहीं पे उसको रख लेना। और बार बार इमेज फॉर्मेशन देखोगे, क्योंकि ये पक्का दो तीन नंबर में बोर्ड में पूछा ही जाता है, कुछ भी कर लो। और बच्चे इसी में धोखा खाते हैं, क्योंकि जब आप एक बार भी घर पे इसको प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, बोर्ड में ये कभी मीट ही नहीं करेगा। मैंने भी बनाया था, वो जाना चाहिए कहाँ, जैसे यहाँ सेंटर मैंने मिटा के इधर कर दिया ना, वहाँ भी ऐसे था, तो मैंने मिटा मिटा के सब चीज़ सही करी थी। क्या करे भाई, जब घर पे प्रैक्टिस नहीं है तो ऐसे ही तो होगा, है ना। मेरे गुरुदेव लोग बताते ही नहीं थे कि प्रैक्टिस करो, पढ़ा देते थे, पढ़ा देते थे, हम भी लोग पढ़ के एकदम तन जाते थे, सब पता है, चाहे जौन पूछो, पूछ लो, ठीक है, बात अलग है, लेकिन जब उसको बनाने की बारी आती है तो फिर बनाना बनाना ही रह जाता है, है ना, वो एप्पल नहीं हो पाता है, ठीक, और फिर काम बिगड़ जाता है। तो बेटा इसमें जो फॉर्मेशन ये समझिएगा। अच्छा, अब मैं एक काम करता हूँ, काम क्या करता हूँ, एक क्वेश्चन लगवाता हूँ, है ना। इसमें एक एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है क्वेश्चन, बुक में होगा, देखो बालाजी में होगा, मैं बोल देता हूँ, सुन लो आप लोग, है ना। देखो कह रहा है at what distance, at what distance from the concave mirror of focal length, मतलब कह रहा है किस दूरी पर कॉनकेव, लिखना चाहोगे आप लोग क्वेश्चन, जिनके पास बुक नहीं वो लिख लो क्वेश्चन, और क्या, बस तो है ही, लेकिन तब भी डाटा तो लिख लो, सो रहे हो, डाटा लिख लो ना कम से कम। लिखना at what distance from a concave mirror, at what distance from a concave mirror of focal length 10 centimetre, minute बोल रहे हैं 10 centimetre should be an image placed, should be an image placed, should be an image placed so that its image is formed, so that its image is formed 20 centimeter from the mirror, 20 centimeter from the mirror, 20 centimeter from the mirror. देखो ये कह रहा है कि कॉन्केव मिरर में किस दूरी पर किसी, किस दूरी पर किसी भी ऑब्जेक्ट को रखा जाए जिससे क्या हो, और मतलब उस लेंथ जो मिरर है उसकी जो फोकल लेंथ है वो 10 सेंटीमीटर है, और कह रहा है कि जो इमेज है वो 20 सेंटीमीटर मिरर से हमें अंदर दिखाई पड़ेगी। इसको हम बताते हैं थोड़ा सा लिख करके, मतलब इमेज बना के दिखाते हैं, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा, है ना। ये सारा खेल है दिमाग का। देखो बेटा,
ऑफ कर्वेचर सेंटर ऑफ कर्वेचर
आ सेंटर ऑफ कर्वेचर,
कोई ऑब्जेक्ट भी होगा।
मैं एक बार इमेज बनाता हूँ फिर आप लोग देख लें बेटा। ये कौन सा मिरर है? कॉन्केव मिरर। ये सपोज दैट आपका कॉन्केव मिरर है, ठीक है, मान लिया कॉन्केव मिरर है। इसमें फोकल लेंथ जो है वो 10 सेंटीमीटर पर है, यानी एफ जो है वो यहाँ से यहाँ तक 10 सेंटीमीटर पर है, है ना बेटा। उसके बाद कह रहा है कि focal length 10 centimetre should be an object be place so that its image is formed at 20 centimetre, यानी जो आपका इमेज है वो 20 सेंटीमीटर पे फॉर्म हो। क्या फॉर्म हो? 20 सेंटीमीटर पे फॉर्म हो, यानी किस, अ, दूरी पे रखा जाएगा कि जो इमेज होगा वो 20 सेंटीमीटर पे फॉर्म होगा। यानी v आपको पूछ रहा है कि 20 सेंटीमीटर पे फॉर्म करना है, तो u आपको बताना है कि u क्या होगा। F आपको दे रखा है, F क्या दे रखा है आपको? 10 सेंटीमीटर, F दे रखा है आपको 10 सेंटीमीटर। बताओ, लगाओ, देखो लगा पाते हो इसमें, हम्म, क्या होगा? उसके बाद क्या है, एट व्हाट डिस्टेंस। अच्छा, इसमें देखो दो चीजें करनी है। इमेज अगर रियल है तो माइनस आपका हो जाएगा, और अगर इमेज, अ, आपकी क्या है, वर्चुअल है, तो आपका प्लस करके आप लगाओगे, है ना। और फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ, फॉर्मूला होता है one upon F is equal one upon U plus one upon V. एक बार बेटा आप प्लस करके लगा लो वी को, और एक बार आप माइनस करके वी को लगा लो, आ जाएगा। एक बार वी प्लस रखो, एक बार वी आप माइनस रखो, है ना, कि मैं इसको लगवा दूं।
माइनस
एक में आ जाएगा कितना, माइनस ट्वेंटी, यानी आपने रियल रखा। मैं बताता हूं एक मिनट,
कॉन्केव से रियल को
हो सकता है, लेकिन हमको रखना पड़ेगा दोनों, क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट का एक्चुअल डिस्टेंस नहीं पता है।
सर फोकस टेन सेंटीमीटर है
हाँ फोकस माइनस टेन सेंटीमीटर होगा ना कॉनकेव का, कॉनकेव है ना, तो उसका फोकस क्या होगा? देखो इधर देखो बेटा, क्या रहा है, when, uh, when image is virtual, image is virtual, यानी अगर इमेज वर्चुअल है बेटा तो हमें जो आपका v रखना पड़ेगा ये माइनस में रखना पड़ेगा। V जो रखना पड़ेगा हमें कैसे रखना पड़ेगा, आपके माइनस में रखना पड़ेगा। अच्छा, लेंस फार्मूला हमारा क्या होता है, हमारा जो लेंस फार्मूला होता है one upon F is equal one upon V plus one upon U होता है, ये होता है हमारा। अब एक काम करो ना, इसमें सबकी वैल्यू इसी में पुट कर दो, इधर उधर खिसकाने से अच्छा सबकी वैल्यू इसी में पुट कर दो भाई। अगर हमने इसमें सबकी वैल्यू पुट करी तो क्या हो जाएगा, ये होगा वन अपॉन एफ का मान कितना है, एफ की वैल्यू है टेन, लेकिन माइनस में रखेंगे ना, एफ माइनस में टेन हो जाएगा, is equal one upon U हमें पता नहीं है, उसके बाद फिर माइनस हो जाएगा क्योंकि वी हम माइनस में ले रहे हैं, वन अपॉन कितना हो जाएगा आपका, वी कितना है, वी है ट्वेंटी, है ना। एक बार हम माइनस में लेंगे, एक बार प्लस में लेंगे। अब इसको इधर ले जाओ, इसको इधर लेके चले आओ, तो one upon U is equal minus one upon twenty और प्लस वन अपॉन टेन। चाहो तो उसको इधर कर लो, इसको इधर कर लो, बात एक ही है। फिलहाल इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी और टेन का एलसीएम कितना होता है, ट्वेंटी होता है, टेन होता है, ट्वेंटी होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी और प्लस टू होता है, है ना। तो कितना हो जाएगा, टू में से वन गया, वन बाई ट्वेंटी, यानी one upon U is equal कितना हो जाएगा, वन बाई ट्वेंटी। तो अगर हम आपसे पूछें यू की वैल्यू बताओ तो आप क्या बताओगे सर, ट्वेंटी सेंटीमीटर। यानी जो ऑब्जेक्ट है वो ट्वेंटी सेंटीमीटर पे रखा गया है, जिसकी वजह से जो उसका इमेज है वो माइनस ट्वेंटी पे बन रहा है, ठीक। तो इस तरह से आप इसके फॉर्मेशन को निकाल सकते हो। फिलहाल ये सबसे पहला क्वेश्चन था एग्जाम्पल में, थोड़ा सा इन्होंने मतलब उल्टा सीधा दे दिया है ना। मैंने भी फिलहाल साइन कन्वेंशन नहीं पढ़ाया था, तो साइन कन्वेंशन मुझे लग रहा है पहले हम लोगों को पढ़ लेना चाहिए, तब इसको करना चाहिए, है ना। एक मैंने आपको एग्जांपल करके दिखा दिया, अब आपको हम साइन कन्वेंशन बता दे रहे हैं। साइन कन्वेंशन का मतलब कि कोई चीज़ कहाँ रखी जाए तो वो प्लस होगी, कोई चीज़ कहाँ रखी जाए तो वो माइनस होगी, है ना। This is the sign convention. Image बना के बताएँ या ऐसे नॉर्मली बता दें? इमेज बना के बताएँगे, ज़्यादा सही रहेगा। इसको लिख लो फिर इमेज बनाएँ।
साइन कन्वेंशन के बाद ये बताना चाहिए था मुझे, लेकिन मैंने कहा चलो एक आप लोग न्यूमेरिकल देख लो, है ना। चलो साइन कन्वेंशन मतलब कौन सी चीज प्लस है कौन सी चीज माइनस है, ये होती है हमारी साइन कन्वेंशन, है ना। तो हम साइन कन्वेंशन को अब थोड़ा सा मेंशन करेंगे और देखेंगे, ठीक। दोनों एक साथ बना दे रहे हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो भैया। ये कौन सा मिरर है? This is concave mirror. Polish पीछे है इसीलिए कॉनकेव है, है ना। और ये कौन सा मिरर है? ये है कॉन्वेक्स। दिख रहा है? आ रहा है? देखो बेटा, अब इसमें जो सबसे पहले लिखा है distance of the incident ray, यानी जो ऊपर की चीज है बेटा, चाहे ये ले लो और चाहे ये ले लो, अगर कोई चीज प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर साइड में दे रखा है यानी हाइट, तो ये पॉजिटिव में आप लोगे, जाहिर सी बात है, ऊपर ले लोगे तो पॉजिटिव में लोगे, नीचे अगर बनता तो कैसा ले थे आप लोग, निगेटिव लेते। तो एक चीज तो पता चल गई कि अगर प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड डायरेक्शन में आप ले रहे हो, प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड डायरेक्शन में अगर आप ले रहे हो तो आप पॉजिटिव लोगे, प्रिंसिपल एक्सिस के डाउनवर्ड डायरेक्शन में ले रहे हो तो आप कैसा लोगे, आप निगेटिव का सेंस लोगे, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद कह रहा है इसमें कि all the horizontal distance from this direction are minus value, यानी अगर लेफ्ट साइड में आप ले रहे हो, अगर आप लेफ्ट साइड में ले रहे हो इधर साइड में, है ना, तो ये क्या शो करेगा, ये माइनस वैल्यू शो करेगा, L E F T. Left side में क्या करेगा, माइनस वैल्यू शो करेगा, क्योंकि आप लोग में से कुछ लोग होंगे लेफ्ट हाथ से लिख पाते होंगे, बाकी लोग राइट हाथ से लिखते होंगे, तो लेफ्ट उनके लिए क्या एक माइनस का पॉइंट होता है, और कुछ लोगों का तो लेफ्ट हाथ ही चलता है, कुछ लोग दोनों हाथ से लिख लेते हैं, ऐसा कोई है दोनों हाथ से लिखता है? अच्छा, पहले लिख लेते थे, अब नहीं, प्रैक्टिस छूट गई। हम लोगों को तो लेफ्ट हाथ से लिखने को तो अपना नाम ना लिख पाए, है ना, क्योंकि प्रैक्टिस बेटा, है ना, मोस्टली क्या होता है प्रैक्टिस। और आपने देखा होगा अक्सर छोटे बच्चे लेफ्ट हैंड से लिखना शुरू करते हैं, वो अक्सर उल्टे हाथ से काम करते हैं, तो उनको टोका जाता है, इस हाथ से नहीं इस हाथ से करो, इस हाथ से नहीं इस हाथ से करो, और फिर करते करते वो राइट हैंड से करने लगते हैं, और जिनको नहीं टोका जाता है वो लेफ्ट हैंड से करने लगते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। फिलहाल चाहे आप लेफ्ट से लिखो चाहे राइट से लिखो, हाथ दोनों ही आपके हैं, मेरे कुछ नहीं है उसमें, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि भैया इधर अगर आप लोगे तो ये माइनस वैल्यू को शो करेगा, यानी अगर आप कभी लेफ्ट में वैल्यू लोगे तो आपके पास ये कैसी वैल्यू होगी, माइनस में होगी। अब बेटा ध्यान देना, कॉनकेव मिरर का जो फोकस होता है इधर ही तो होता है, कॉनकेव मिरर का फोकस इधर होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर होता है, तो भैया फोकस होगा तो कैसे शो करेगा मैंने आपकी वैल्यू, माइनस शो करेगा। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा जाता है बेटा, इधर ही तो रखते हैं ऑब्जेक्ट हम लोग कॉनकेव मिरर में। कॉनकेव मिरर में ऑब्जेक्ट कहाँ रखते हैं, इधर रखते हैं। इसका मतलब जो यू है कॉनकेव मिरर के लिए, ये हमेशा क्या शो करेगा, ये माइनस वैल्यू शो करेगा हमेशा, क्योंकि लेफ्ट साइड में बेटा है ना, क्या शो करेगा, माइनस वैल्यू शो करेगा। अच्छा इधर जो होगा वो हमारी पॉजिटिव वैल्यू शो करेगा। कॉनकेव मिरर में एक कंडीशन ऐसी आती है जब इमेज इधर बनता है, याद है कौन सी कंडीशन?
जब पोलर फोकस
हाँ, जब इमेज यहाँ रखते हैं पोल एंड, जब ऑब्जेक्ट यहाँ रखते हैं पोल एंड फोकस के बीच में, तो जब बड़ा सा इमेज बनता है इसका। और इसीलिए दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग ये मिरर यूज करते हैं, क्योंकि बड़ी सी इमेज बनती है, है ना, सीधी बनती है। एक कंडीशन होती है, अब इसमें you, sorry we क्या होगा, ये वी होता है तो वी आपका minus value, sorry positive value show करेगा, बाकी सब में क्या करेगा, निगेटिव वैल्यू शो कर जाएगा। सब में क्या कर जाएगा, निगेटिव वैल्यू शो कर जाएगा, बाकी इसमें पॉजिटिव वैल्यू शो करेगा। इससे पिछले वाले क्वेश्चन में बेटा यही था, पता नहीं वर्चुअल फोकस पे बन रहा हो तो हमको तो नहीं पता था, तो एक बार हमने पॉजिटिव लिया, एक बार हमने क्या करा, निगेटिव लिया। आई बात समझ में? यू आपको तो निगेटिव लेना ही लेना, आप उसमें कोई दो राय नहीं है। इसमें देख लो बेटा, इसमें फोकस इधर होता है, होता नहीं होता बेटा, यानी कॉन्वेक्स मिरर का जो फोकस होगा वो कैसी वैल्यू शो करेगा, पॉजिटिव, और कॉन्केव मिरर का जो फोकस होगा कैसी वैल्यू शो करेगा, वो निगेटिव। अंतर समझे? ये अंतर बड़ा सा होता है, मतलब डिफरेंस बहुत ज्यादा होता है। ये साइन कन्वेंशन आपका कि लेफ्ट में माइनस राइट में प्लस क्या होता है, ये चीजें ये आप मन में बिठा लो हमेशा। लेफ्ट हैंड मतलब माइनस, राइट हैंड मतलब प्लस। भाई जाहिर सी बात है आप लेफ्ट से बहुत कम काम कर पाते हो। जो लोग लिख लेते हैं वो बुरा नहीं मानेंगे कि सर मुझे ऐसा बोल रहे हैं, हम एक समझाने के लिए मतलब एक होता नहीं तुक तरीका बता रहे हैं कि लेफ्ट हैंड मतलब माइनस है ना, राइट हैंड मतलब प्लस। ठीक, मुझे तो लगता है जो लेफ्ट हैंड से लिखते हैं वो लेफ्ट हैंड से चांटा भी बहुत जोर का मारते होंगे। मुझे ऐसा लगता है कि राइट हैंड से उतनी जोर से नहीं पड़ता होगा, इतना लेफ्ट हैंड से पड़ता होगा, है ना। लेफ्ट से लिखते हैं ना आप लोग, तब ठीक है, तब किसी ने किसी को मारना तब देखेंगे। ठीक, मारना तो बताना सर बहुत जोर से मारे थे। ठीक, आई बात समझ में? लेफ्ट में डायरेक्शन होगी माइनस वैल्यू शो करेगा, राइट में डायरेक्शन होगी आपकी पॉजिटिव वैल्यू शो करेगा, है ना। अच्छा एक चीज और है इसमें, mirror formula one upon F is equal one upon U plus one upon V. देखो ये फॉर्मूला गायब हो गया, कोई नहीं। One upon F is equal one upon U plus one upon V, ये है आपका मिरर का फॉर्मूला। वी आगे कर लो, यू पीछे कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे नानी का कुछ नहीं जाएगा उसमें, है ना। अच्छा एक चीज और इसमें होता है, इसे हम लोग बोलते हैं लीनियर मैग्निफिकेशन, मतलब size of object and size of image, linear magnification. Magnification का मतलब होता है मार्कर ये एक रखा होगा, उठा के दे दो। मैग्निफिकेशन का मतलब होता है चीजें आपको कितनी बड़ी दिखाई देंगी, चीजें आपको कितनी बड़ी दिखाई देंगी, ये होता है मैग्निफिकेशन का मतलब, ठीक है। देखो आपकी बुक में लिखा हुआ है एम फॉर मैग्निफिकेशन, इसको मिटा दूं मैं? कल आप लोग वो लगा के लाओगे, कुछ थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स लगा के लाओगे? पक्का पक्का बताओ, थोड़े बहुत न्यूमेरिकल लगा के लेके आओगे इसके, तो हम न्यूमेरिकल बता बता के आगे निकल जाएंगे जो नहीं समझ में आएगा, है ना। देखो M is equal H dash H is equal आपका I upon O is equal आपका वी अपॉन यू. ये लीनियर मैग्निफिकेशन। देखो वही मतलब है एच डैश का मतलब इमेज की हाइट, एच डैश मतलब जो इमेज बन रहा है उसकी हाइट, और एच का मतलब जो एक्चुअल में आपका ऑब्जेक्ट है उसकी हाइट, आई का मतलब है जो इमेज है उसकी हाइट, ओ का मतलब है जो ऑब्जेक्ट है उसकी हाइट, we का मतलब है डिस्टेंस, किसकी डिस्टेंस, जो पोल से लेकर के इमेज की डिस्टेंस है वो वी है, और पोल से लेके आपके ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या है आपका यू है। आया समझ में तीनों? एक बात, एक मिनट हम आपको लिख के दिखाते हैं, मुझे मुंह से तो नहीं लग रहा है समझ में, खाली गर्दन हिला दे रहे हो सारे लोग, है ना। सपोज दैट आ हाँ माइनस भी लग जाएगा इसमें, यहाँ पे लगेगा माइनस, और वो क्यों लगता है बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, है ना।
Minus
देखो सपोज दैट यहाँ पर आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ये ऑब्जेक्ट है, यानी अगर आप इसको समझो कि इसका जो डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक का, ये, ये होगा आपका यू, क्योंकि ये आपने ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक है। अब इसका इमेज मान लो यहाँ बन रहा है या मान लो यहाँ बन रहा है, तो ये होगा क्या आपका, ये होगा बेटा आपका वी, यानी ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस होगा यू और जो इमेज का डिस्टेंस होगा वो आपका क्या हो जाएगा, आपका वी हो जाएगा। क्लियर? तो ये मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं और अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। हम्म, अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। अब बताओ इसके क्वेश्चन कैसे कराए जाएं। और ये बालाजी में ना अच्छे खासे क्वेश्चन दे रखे हैं, कम से कम वाओ वंडरफुल 18 क्वेश्चन दे रखे हैं, मुझे लग रहा है अट्ठारह, एटीन एग्जाम्पल। हाँ पीछे साइड में नहीं, यही मतलब एग्जाम्पल मैं बात कर रहा हूँ, लगभग 18 एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। तो आ, मुझे जहाँ तक लग रहा है कि इसे हम होमवर्क के रूप में अगर दे देंगे आप लोगों को, तो आप लोग थोड़ा बहुत कोशिश तो करोगे ही करोगे करने की। जो नहीं होगा फिर वो मैं बताऊंगा एक एक करके, है ना। जो हो जाएगा उसको चुपचाप से इसको करते रहना। रिफ्रैक्शन शुरू किया जाए, refraction of light.
बताओ।
Sir magnification का यूज मैग्निफिकेशन का यूज।
रिफ्रैक्शन क्या चीज़? मैग्निफिकेशन का यूज़ कई जगह पर है। जैसे आप मान के चलो मैग्नीफाइंग ग्लास सुना है आपने? मैग्नीफाइंग ग्लास, उसमें उसको बनाने के लिए हमें किस चीज़ को देखना है उस हिसाब से उसे बनाया जाता है। आपने वो देखा होगा माइक्रोस्कोप, उसमें भी क्या यूज़ होता है? लेंस यूज़ होता है। यही सब मैग्निफिकेशन का यूज़ करते हैं कि छोटी से छोटी चीज़ को आपको कितना बड़ा देखना है ऑब्जेक्ट, ये डिपेंड करता है मैग्निफिकेशन की वैल्यू पर, है ना। ये चीज़ों के डिस्टेंस पर भी मेंटेन मैटर करता है कि चीज़ रखी कहाँ पर है, ठीक। तो ये कई जगह भी यूज़ होता है मेनली। अब देखो रियल लाइफ में तो कहीं नहीं यूज़ होता है मैग्निफिकेशन का, लेकिन अगर हम लोग science की भाषा में बात करें तो science में चीज़ों को बड़ा देखना या कितनी दूरी पर रखें तो बड़ा दिखाई देगा। जैसे आ, आपके अर्थ से आ, मून को देखना है तो मून को किस पोजीशन पर उस माइक्रोस्कोप में रखा जाए या वो जो लेंस होता है उसमें रखा जाए, ठीक है, कि वो आपको बड़ा दिखाई दे, वहाँ पर मैग्निफिकेशन का यूज़ होता है। लेकिन हम लोग ये समझ पाते नहीं, बस हम लोग लगा के देख लेते हैं। अमेजोन पे मिलता है छः सात सौ रुपये का एक बड़ा सा मतलब वो है, उसको आप मंगा लो, बहुत अच्छा उससे दिखाई देगा मून, है ना। मोबाइल जो आता है एक डेढ़ लाख का, उससे बढ़िया है वो छः सात सौ का, है ना, वो उससे अच्छी इमेज जो है बना करके देता है। तो मुझे लग रहा है आज यहीं तक रखना चाहिए इसको, नहीं तो फिर ऐसा ना ओवरलोड हो जाए। बताओ आगे बढ़ूँ कि रहने दूँ आज यहीं तक? आज यहीं तक रहने दें? रिफ्लेक्शन टॉपिक पढ़ना है, फिर मैं इसका वो अभी आपको फोटोज भेज दूंगा, लेकिन कल लोग ईमानदारी से प्लीज़ लगा करके आना क्वेश्चंस, तभी हम आगे आपको बता पाएंगे। तो हम बता कैसे पाएंगे, है ना। लगाओगे नहीं तो समझ में आएगा नहीं कि मेरे क्या समझ में नहीं आया। आप क्वेश्चन लगाओगे आपको खुद नहीं समझ में आएगा कि आपको क्या समझ में नहीं आया, और जब आपको ये नहीं समझ में आएगा कि आपको क्या नहीं समझ में आया तो आप मुझे कैसे समझाओगे।